How to fix WhatsApp not sending messages problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है व्हाट्सएप पे message not sending problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों जब भी हम व्हाट्सएप के अंदर पे जाते हैं और कोई मैसेज यहाँ पे सेंड करने की कोशिश करते हैं तो मैसेज सेंड नहीं हो पाते हैं, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है, आपको भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, तो दोस्तों आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए, आपका प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या होगा, अगर आपके व्हाट्सएप मैसेज सेंड नहीं हो पा रहा है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप दोस्तों जाइए अपने मोबाइल के सर्च में और टाइप कीजिए व्हाट्सएप मैसेंजर। जाके दोस्तों इस ऐप को अपडेट कीजिए, ठीक है। इस ऐप को यहाँ पे अपडेट करने के बाद एक बार चेक करके देखें कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो दोस्तों अच्छी बात है। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है ये करने के बाद भी, तो हो सकता है आपके डेटा कनेक्शन पे प्रॉब्लम हो, तो उसके लिए आपको सेटिंग पर जाके सिस्टम ओपन करना है, उसके बाद रीसेट ऑप्शन, उसके बाद reset wifi mobile and Bluetooth, और यह है आपका रीसेट नेटवर्क सेटिंग का ऑप्शन। अगर आपको यह सेटिंग ढूंढने में दिक्कत हो जाती है तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सिंपली जाना है अपने सेटिंग के सर्च में और टाइप करना है रीसेट नेटवर्क सेटिंग, तो वहाँ पे आपको सेटिंग मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारे यहाँ पे आपको फॉलो कर लेना है सॉल्यूशन। तो रीसेट सेटिंग यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, तो सिम सेलेक्ट करके रीसेट सेटिंग पर क्लिक कर देना है और आपको मोबाइल पासवर्ड भर के रीसेट कर देना है। तो ये करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली मोबाइल को रिस्टार्ट करना है और चेक करके देखना है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है यहाँ पे अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अगर दोस्तों इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको फॉलो करना है नेक्स्ट सॉल्यूशन। नेक्स्ट पे दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको ऐप एंड नोटिफिकेशन पे जाना है, व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको मिलेगा app and notification, manage app, install app या फिर ऐप मैनेजमेंट, ऐप मैनेजर, ठीक है। तो कोई भी सेटिंग आपको मिल सकते हैं। उसके बाद फोर्स स्टॉप करते हुए ओके कर दीजिएगा। स्टोरेज एंड कैश पर जाके क्लियर कैश कर दीजिए। उसके बाद बैक कीजिए।
मोबाइल डेटा एंड वाईफाई पे जाइए, बैकग्राउंड डेटा को इनेबल कीजिए। और दोस्तों अगर आपके मोबाइल पे ये सेटिंग लिखा हुआ है disable wifi disable data uses, तो इसको बंद करके रखिए। अगर ये ऑन है तो आपका डेटा काम नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन मान लीजिए आपके मोबाइल पे सिंपली लिखा हुआ है, यहाँ पे डिसेबल लिखा हुआ नहीं है, सिंपली यहाँ पे लिखा हुआ है वाईफाई एंड डेटा यूजेस, तो ये दो सेटिंग को ऑन करना होगा। तो अकॉर्डिंग आपके जो सेटिंग है मोबाइल का उसी हिसाब से आप जाइए, ठीक है। और डेटा एक्सेस अलाउ करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करें एंड देन व्हाट्सएप में जाए, चेक करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा, ठीक है। और आपका डेटा कनेक्शन एक बार दोस्तों उसको ऑन किया है या नहीं किया है वो भी आप चेक कर लीजिएगा, तो उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.